हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं मधु सिंह राजस्थान से और मेरी छोटी सी हरी भरी छत पर आप सभी लोगों का स्वागत है। और मैं आप सभी लोगों से थोड़ा सा माफ़ी मांगना चाहूँगी क्योंकि जो वीडियो डालने में मुझे थोड़ा सा लेट हो गया है क्योंकि आजकल थोड़ा बिजी शेड्यूल है और हस्बैंड हैं जो घर गए हुए हैं, यानी कि अपने पैतृक निवास गए हुए हैं, अपने गाँव, अपने बड़े भाई, भाभी सब लोगों से मिलने के लिए। और किसी कारण से वो वहाँ पर थोड़े से इंजर्ड हो गए हैं। उनकी बाइक है जो स्लिप हो गई थी तो उसके कारण उन्हें थोड़ी सी इंजरी हुई है। तो इसीलिए वो गए तो थे दस दिन के लिए, लेकिन एक महीना हो गया है, वो आ नहीं पाए हैं अभी और अभी शायद थोड़ा सा रुक करके आएँगे। तो यही सोचते हुए मैंने कहा कि थोड़ा मन भी नहीं लग रहा था और बार बार दिमाग वहीं डाइवर्ट हो रहा था, तो इसलिए वीडियो आने में थोड़ी सी लेट हो गए हैं। लेकिन अब सब कुछ ठीक है, अभी उनको आने में टाइम लगेगा तो सोचा कि क्यों ना चलिए आप लोगों से ही बातें करी जाए और वीडियो शेयर किया जाए। तो यही सोच करके आ गई टेरेस गार्डन में। और देखिए ये है गुड़हल का प्लांट। तो जो आज का वीडियो बनाया है ये गुड़हल के प्लांट को लेकर के बनाया है और ख़ासकर अभी गर्मियों का मौसम शुरू हो चुका है तो गर्मियों के मौसम में गुड़हल का जो प्लांट होता है वो बहुत ही अच्छी तरीके से फलता फूलता है। जैसे गुड़हल हो गया या बेली का पौधा हो गया, तो इनके लिए ये मौसम बिल्कुल अनुकूल होता है। तो बिल्कुल मतलब सही से अगर आप इसकी केयर करेंगे तो ये आपको इस मौसम में भर भर करके फूल देना शुरू कर देगा, यानी कि गर्मियों के मौसम में। और अभी देखिए मैंने इसमें किसी तरीके की केयर नहीं करी है, लेकिन फूल मतलब जो पौधा है वो फूल देना शुरू कर चुका है। तो आज तो मैं आई थी पौधे की कटिंग करने, तो सबसे पहले तो मन बना करके आई थी कि आज पौधे की कटिंग करूँगी। तो पौधे की कटिंग क्या करूँगी, जो मेरे गुड़हल का दूसरा प्लांट है इसमें जितनी ब्रांचेज देखी सब में फ्लावरिंग आ रही है, सब में फूल बनने लग गए हैं। तो मैंने कहा अब इसको काटना बेकार है क्योंकि अब मौसम आ चुका है, ये फ्लावरिंग पर है। तो अब इसकी कटिंग करने के बजाय अब हमें इसको पोषक तत्व देने की ज़्यादा ज़रूरत है। और जो नवरात्रि का सीज़न शुरू होने वाला है, यानी कि शायद नौ या दस तारीख से नवरात्रा शुरू है, तो नवरात्रा के सीज़न में इन फूलों की इतनी ज़्यादा डिमांड होती है। और अगर आप घर में नवरात्रा कर रहे हैं और अगर आपने गुड़हल का पौधा लगा रखा है तो वो तो सोने पर सुहागा जैसे कहावत होती है उसी तरीके से होता है। कहते हैं कि जो देवी माता है उनको ये पौधा बहुत, ये फूल बहुत ही ज़्यादा पसंद है और उनकी पूजा में खासकर अगर आपको आसानी से मिल जाए तो आप गुड़हल के फूल को ज़रूर से ज़रूर चढ़ाएं। मेरी बात से अगर आप सहमत हैं, ऐसे तो भगवान है उनको सभी तरह के फूल पसंद है, लेकिन कहते हैं, कहावत है कि गुड़हल का जो फूल है माता जी को उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। तो इसीलिए मैंने कहा कि चलिए नवरात्रा भी शुरू होने वाली है और अगर मैं पूजा कर पाऊँगी तो ठीक है, नहीं तो अगर बहुत लोग पूजा करते हैं और पूछते हैं आपके यहाँ मतलब फूल है, तो मैं कहती हूँ कि हाँ मेरे यहाँ फूल है। तो मैं नहीं कर पाऊँ, लेकिन कोई भी अगर करता है और मेरी तरफ से अगर चढ़ाते हैं तो <laughs> इससे मेरा अच्छा सौभाग्य और क्या होगा। तो यही सोच करके मैं आ गई गार्डन में और मैंने कहा कि नवरात्रा शुरू होने वाली तो आज मैं इसकी विशेष केयर करूँगी और उसका वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि गुड़हल के प्लांट में अगर आपके पास भी है और अगर वो फ्लावरिंग नहीं कर पा रहा है, सही से फ्लावर नहीं आ रहे हैं उसमें, तो अब आप ये देखिए एक छोटे से पौधे मतलब मैंने गमले में भी ये लगा रखा है और इसकी ब्रांचेज इतनी ज़्यादा मोटी हो गई है क्योंकि इसकी मैंने मैं टाइम टाइम पर इसकी प्रूनिंग करती रहती हूँ तो उसके कारण ये बहुत और इसमें भी फ्लावरिंग आ रही है। तो अगर आप छोटे या बड़े पर आप बिल्कुल मत जाइए, आप ये देखिए, आप ये कोशिश करिए कि हम पौधे को कितना स्वस्थ रख पाते हैं। आपने गमला बहुत बड़ा लगा दिया, लेकिन उसमें एक देखेंगे, आप बहुत बार देखेंगे तो एक जड़खड़ा सा बहुत जगह देखा है मैंने कि ऐसे उसमें दो चार पत्तियाँ हैं, वो पीली है, गमला खूब सुंदर है, खूब बड़ा है। नहीं, आपको ऐसा नहीं करना है। अगर आप सही से केयर करते हैं तो आपको छोटा हो या बड़ा गमला हो, उसी में आप बहुत संतुष्ट हो जाएँगे। और देखिए, ये मैंने ग्रो बैग में लगा रखा है और मैंने पंद्रह बाई पंद्रह के ग्रो बैग में इसको शिफ्ट किया था। ये गमले में लगा हुआ था तो गमले में थोड़ी जगह कम पड़ने लग गई थी तो इसको सफिशियंट जगह मिल चुकी है और ये बहुत ही अच्छी ग्रोथ करी है ये मेरे गुड़हल के प्लांट ने। तो मैं जब इसकी कटिंग करूँगी तब मैं इसका वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी। कुछ कुछ पौधों की मुझे कटिंग करनी है, लेकिन थोड़ा सा डिले हो गया क्योंकि हस्बैंड है नहीं और वो घर गए हुए हैं तो थोड़ा सा होता ही है। और इसी कारण से तो थोड़ा मामला पेंडिंग हो गया, लेकिन चलिए खैर कोई बात नहीं है। अब ये जब फ्लावरिंग से उतार पर आएगा उस समय मैं इसकी कटिंग करूँगी। तो देखिए आज मैं जो आई हूँ, मैं आज इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र डालूँगी। तो जैसे अगर आपके पास लिक्विड फर्टिलाइज़र अगर आप gardening करते हैं तो आप कोशिश करिए कि आप लिक्विड फर्टिलाइज़र हमेशा बना करके रखें घर में। और अगर आप लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाने बन ये तो थोड़ा सा जैसे आप बना लीजिए, आप छः सात दिन के बाद इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक सलाह और दूंगी, अगर आप gardening करते हैं और अगर आपने फूलों का पौधे लगा रखे हैं, जैसे ऐसा होता है बहुत बार कि छोटे-छोटे गमले होते हैं और हमने पंद्रह बीस पच्चीस, क्योंकि एक बार जैसे इच्छा होती है या शौक़ लग जाता है तो पौधे दो से चार और चार से चौदह और चौदह से चालीस पौधे होने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। तो आप क्या करें कि आप अगर बोन मील डालने में आप परहेज नहीं करते हैं तो मेरी बात मानते हुए आप कोशिश करें कि फोर्टी परसेंट बोन मील लें, थर्टी परसेंट आप मिट्टी लें और उसमें थर्टी परसेंट आप बर्मी कंपोस्ट लें। सारा मिक्सचर आप एक जगह करके और आप एक एक मुट्ठी इस मौसम में आप पौधों के अंदर डाल दें। तो क्या होगा कि जैसे आपको बार बार केयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि पौधा छोटा होता है, मान लो छोटे छोटे गमले हैं तो हम उसकी निराई गुड़ाई सही ढंग से कर नहीं पाते हैं। बार बार करने में क्या होता है कि जड़ें ऊपर आ जाती है। तो आप इस तरीके से उसमें मल्टी टास्क मतलब सॉरी मल्टी खाद बना करके और आप एक एक मुट्ठी डाल दीजिए और आप जब रोज़ रोज़ उसमें पानी डालेंगे तो धीरे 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 पौधे को पोषक तत्व मिलता जाएगा। जो वो बोन मिल है वो कैल्शियम का काम करती है। और अगर आप जैसे आपके पास बोन मिल मिलने में समस्या है तो जैसे अगर आप अंडे के छिलकों से परहेज़ नहीं करते तो आप अंडे को के छिलके आप या तो दुकान वाले के पास भी जा कर के कह सकते हैं जो जहाँ मिलते हैं कि भैया हमको थोड़े से कच्चे अंडे के छिलके दे दीजिए, तो आप उसको सुखा करके उसका पाउडर बना करके भी पौधे के लिए बहुत अच्छा होता है वो। और कोशिश करिए कि आप इसी, किसी तरीके से अपने पौधों को ज़िंदा रखिए, क्योंकि अभी ये जो दो या तीन महीने हैं, ये पौधों को के लिए बहुत कठिन समय होता है। इसमें मौसम में टेम्परेचर इतना ज़्यादा हाई हो जाता है कि आप कितनी भी केयर करेंगे और अगर इस दो तीन महीने में पौधा अगर सर्वाइव कर जाता है तो फिर तो गर्मी मतलब बरसात से लेकर के और फिर मार्च तक पौधा एकदम फ्री रहेगा और आप भी बिल्कुल फ्री रहेंगे। तो आप, ये तो रही मतलब जो खाद की बात और रही अब मैं फर्टिलाइज़र की बात करती हूँ। तो अगर आप gardening करते हैं तो आप कोशिश करिए कि जैसे मैं तो अपने घर में बहुत सारे तरीके तरीके के फर्टिलाइज़र बना करके रखती हूँ। जैसे सबसे पहले तो मैं काऊ डंग का फर्टिलाइज़र बना करके रखती हूँ, फिर उसके बाद मैं वो मतलब जो सरसों की खल आती है उसका फर्टिलाइज़र बना के रखती हूँ और जो प्याज के छिलके हैं मैं उसका फर्टिलाइज़र भी बना के रखती हूँ। आपको क्या करना है कि पानी तो आपको रेगुलर साथ में, हाँ और मैं बताना भूल गई, जैसे केले के छिलके हैं आप उसको भी कम डिकम्पोज्ड करके और उसका भी फर्टिलाइज़र बना के रख सकते हैं। और सबसे अभी गर्मी का मौसम है तो जो सबसे अच्छी फर्टिलाइज़र होती है जो पौधों को ठंडक दे, तो अगर जो पीने वाली बील होती है यानी कि जो बील का शरबत हम पीते हैं, अगर वो आपको कहीं से फल मिल जाए पाँच से सात आठ पके हुए फल होने चाहिए, उसको भी आप अच्छ, बहुत अच्छा फर्टिलाइज़र बना सकते हैं। और मैं जब इसका फर्टिलाइज़र बनाऊँगी तो मैं आपके साथ आपके साथ ज़रूर वीडियो शेयर करूँगी। तो बील वाला फर्टिलाइज़र भी बहुत अच्छा होता है। तो मैं जो आज फर्टिलाइज़र डालूँगी तो ये मैंने प्याज के छिलकों को फर्टिलाइज़र बना के रख रखा है। और ये देखिए, ये इतना पुराना फर्टिलाइज़र मतलब मैं बना करके एडवांस रखती हूँ कि आप इसका देखिए कि आपको पता नहीं चलेगा कि ये किस चीज़ का फर्टिलाइज़र और ये इतना ज़्यादा अच्छा है कि इसको पौधे में डालते पौधा इतनी जल्दी एक्टिव होता है। ये कम से कम मेरा फर्टिलाइज़र तीन से चार महीने पुराना फर्टिलाइज़र है और इसका कलर देखिए कितना ग्रीन कलर हो चुका है। और इसको क्या करना है कि मैंने प्याज के छिलकों को इसमें डाल करके और छोड़ दिया था। ये धीरे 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 और थोड़ा सा मैंने इसमें गुड़ डाला था ताकि इसमें बैक्टीरिया है जो एक्टिव रहे और थोड़ा सा मैंने इसमें बेसन डाला था और सारी चीज़ों को डाल करके और मैंने छोड़ दिया था। अब मुझे क्या, मैं क्या करूँगी कि एक बाल्टी ली है मैंने, बाल्टी में करीबन पाँच लीटर पानी लिया है और उसके अंदर मैंने एक गिलास इसको डाला है और मैं अब इस वाले फर्टिलाइज़र को गुड़हल के प्लांट में डालूँगी। ये फर्टिलाइज़र आप, मैंने कहा आपको कि आप स्पेशल एक फर्टिलाइज़र नहीं, आप कोशिश करते रहिए, आप ट्राई करते रहिए, आप खुद धीरे धीरे इतने मतलब परफेक्ट हो जाएँगे कि आप पौधों को देखते ही जान जाएँगे कि पौधों की क्या डिमांड है और पौधों को क्या चाहिए और पौधों में कौन सा फर्टिलाइज़र ज़्यादा अच्छा रहता है। तो मैं तो एक बहुत छोटी सी गार्डनर हूँ और अपने शौक़ के लिए करती हूँ। तो आप भी अगर मेरी तरह शौक़ रखते हैं तो आप भी इसी तरीके से कोशिश करेंगे तो आपको आराम से पौधे में से फूल मिलना शुरू हो जाएगा। देखिए जिस तरीके से मेरे छत पर फूल हँसते मुस्कुराते आपको दिखाई दे रहे हैं, तो आपकी बगिया में भी इसी तरीके से फूल हँसते मुस्कुराते दिखाई देंगे। मैं इसी कोशिश के साथ आज का वीडियो समाप्त करती हूँ। मेरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।